डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन ने इससे पहले जो छुट्टियां थी उन्हें एक्सटेंशन का ऑर्डर निकाला था कि 15 जनवरी तक छुट्टियां जो है वो एक्सटेंड हो चुकी हैं, लेकिन उसमें कैपिंग ये थी कि केवल जो प्राइमरी सेक्शन है यानी कि पांचवी कक्षा तक के ही बच्चों को जो है वो छुट्टियां एक्सटेंड दी जाएंगी, जो कि 15 तारीख तक हुई थी। लेकिन इसके बाद जब ये खबर हमारी चली तो बहुत से लोगों ने रिएक्शन वहां पर दिया कि आखिर जो पांचवी कक्षा से ऊपर के बच्चे हैं क्या उनके लिए सर्दी नहीं है और वो कैसे इस सर्द मौसम में स्कूल जाएंगे। तो इसके बाद अब ऑर्डर में मॉडिफिकेशन हुई है और अब ऑर्डर नंबर 720 जारी किया गया है, जिसमें छुट्टियां जो है वो सभी क्लासेस के लिए डिक्लेयर कर दी गई हैं। यानी कि अब पांचवी वाली कैपिंग नहीं है, अब सभी जो क्लासेस हैं up to the 12th standard उनके लिए छुट्टियां जो है वो एक्सटेंड हो चुकी हैं। तो जो पहले लोगों को शिकायत थी कि केवल पांचवी कक्षा तक ही जो छुट्टियां हैं वो बढ़ाई गई हैं 15 तारीख के लिए, तो अब ऐसा नहीं है। अब सभी कक्षाएं जो हैं उनके लिए ये छुट्टियां बढ़ा दी गई हैं, यानी कि कैपिंग समाप्त हो चुकी है। पहले केवल जो प्राइमरी यानी कि पांचवी क्लास तक के जो बच्चे थे उन्हें ही छुट्टियों में एक्सटेंशन दिया गया था, लेकिन लोगों ने बहुत सा रिएक्शन दिया कि आखिर जो बाकी के बच्चे हैं जो कि छठवीं कक्षा से लेकर 12वीं तक के हैं उनके लिए क्या सर्दी नहीं है, क्या वो किसी दूसरे क्षेत्र में स्कूल जाएंगे या फिर उनके लिए मौसम क्या अलग से होगा। तो इस पर जो डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन है उन्होंने संज्ञान लिया और संज्ञान लेने के बाद नया ऑर्डर जारी हुआ है। जो पिछला ऑर्डर था उसका नंबर 719 था और अब ये ऑर्डर नंबर 720 है। इसमें लिखा गया है, in supersession to the order number 719 Director School Education of 2023 dated 9/1/2023, this winter vacation, the winter vacation of government private recognized schools functioning in summer zone of Jammu division are further extended till 15/1/2023 due to prevailing inclement weather conditions. तो आगे जो लिखा हुआ था कि केवल पांचवी तक, अब वो इसमें नहीं है, यानी कि ऑर्डर सभी क्लासों के लिए वैलिड है। आगे जो स्टाफ है उसे आना पड़ेगा। However, staff and students involved in preparation for the Republic Day celebration shall continue the rehearsal as scheduled. तो जो रिपब्लिक डे के रिहर्सल में जो टीचर्स और जो बच्चे इस समय पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनकी रिहर्सल जारी रहेगी, यानी कि वो स्कूल में आएंगे। उसके अलावा सभी के लिए जो छुट्टियां हैं अब वो एक्सटेंड हो चुकी हैं। पहले केवल पांचवी कक्षा तक के जो छात्र थे उन्हें छुट्टियों में जो है वो एक्सटेंशन दिया गया था, उन्हें राहत दी गई थी, लेकिन जो स्टाफ था उसे जो है वो स्कूल में आने के लिए कहा गया था। अब जो ऑर्डर नया जारी किया गया है, जो कि मॉडिफाइड ऑर्डर है, उसमें पूरा जो स्कूल है, जो सरकारी और प्राइवेट स्कूल हैं, सभी क्लासेस के लिए ये ऑर्डर वैलिड कर दिया गया है और ये कहा गया है कि केवल वही टीचर और जो स्टूडेंट्स हैं वो स्कूल में आएंगे जो कि रिपब्लिक डे की तैयारी में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उसके अलावा किसी को भी जो है वो अब 15 जनवरी तक स्कूल आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जम्मू कश्मीर की बात करें तो मौसम वाकई में बहुत ज्यादा सर्द है और ऐसे में बारिश की भी संभावना है, बर्फबारी की भी संभावना है हायर रीचेस में, तो बच्चों के लिए काफी मुश्किल हो जाता। और जो ऑर्डर पहले जारी हुआ था जिसमें केवल पांचवी कक्षा तक ही बच्चों के लिए छुट्टियां जो थी वो बढ़ाई गई थी, तो उस पर जो रिएक्शन आया है, उस पर जो लोगों ने कटाक्ष किया, उस पर जो लोगों ने सवाल पूछे कि पांचवी से ऊपर के बच्चे क्या किसी दूसरे क्षेत्र में जाएंगे, किसी दूसरे राज्य में स्कूलों में जाएंगे, या उनके लिए मौसम कुछ अलग से होगा, क्या वो बारिश जो पड़ेगी उसमें उनके भीगने का डर नहीं होगा? तो बहुत से सवाल जो थे, जायज सवाल वहां पर किए गए। तो इस सब के बाद अब ये फैसला लिया गया है कि छुट्टियां सभी कक्षाओं को मिलेंगी और केवल रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन में पार्टिसिपेट करने वाले टीचर्स और जो स्टूडेंट्स हैं उनकी रिहर्सल जारी रहेगी, बाकी सबके लिए अब छुट्टियां जो है वो 15 तारीख तक बढ़ा दी गई हैं। नमस्कार।